हलो दोस्तो नवस्कार आप देख रहे हैं हमारे यूटूब चैनल चोपडा एजोकेशन और मैं हूँ हरसाई चोपडा दोस्तो एमस एक्जाम की ओफिसल वेबसाइट एमस एक्जाम्स.org पर बेसिक रेजिस्टेशन फोर एमस एमबीबियस 2020 का लिंक आ रहा है तो काफी सारे स्टुडेंट वे पेरेंट्स इसको लेकर कन्फियूज्ड हैं मेरे कॉमेंट्स बॉक्स में भी काफी स्टुडेंट ने कॉमेंट्स लिखे हैं कि एमस वेबसाइट पर बेसिक रेजिस्टेशन एमबीबियस 2020 का लिंक आ गया है तो क्या एमस के बेसिक रेजिस्टेशन स्टार्ट हो गए हैं क्या तो दोस्तों मैं आपको यहां बता दूँ कि यह link दो-तीन मैंने पहले से ही डाला हुआ है और active नहीं है हम जैसे ही aims exams.org की website पर visit करते हैं academic courses में MBBS पर click करेंगे click करने के बाद proceed पर click करेंगे तो यहां लिखा रहा है basic registration for aims MBBS 2020 इस पर जैसे ही click करते हैं तो इस परकार का server error आ रहा है और यह दो-तीन मेहने पहले से ही आ रहा है तो अभी तक आपको किसी भी परकार का कोई confusion नहीं रखना है किसी भी परकार का कोई registration start नहीं हुआ है अभी काफी student इस confusion में हैं कि क्या aims वजिपमर में भी need से ही admission होगा या फिर अलग से होगा तो दोस्तो अभी तक तो यह update है कि aims वजिपमर में admission need से ही होगा अगर previous year की बात करें तो 28 October 2018 को aims ने exam schedule डाल दिया था और जिपमर ने भी 15 October 2018 को exam schedule डाल दिया था मगर इस साल aims वजिपमर द्वारा इस परकार का कोई notice नहीं डाला गया है सिरफ aims ने exam date announce की थी जिसके बाद new updates में need से admission होना संभावित हुआ है अभी काफी student के comments इस परकार से आ रहे हैं कि अभी तक official notification नहीं आया है कि aims वजिपमर में admission need से ही होगा तो क्या हम aims वजिपमर की तयारी करें या नहीं करें तो दोस्तों मैं आपको यहां बता दूँ कि अभी तक का update यही है कि aims वजिपमर में admission need 2020 से ही होगा यह है इसी मैंने यानि नवंबर लास्ट वीक में जब need का information bulletin आएगा तब clear हो जाएगा फिर भी मैं आपको suggest यही करूंगा कि need का information bulletin आने तक आप aims की preparation करते रहें क्यूंकि दोस्तों rule बदली होने में कोई समय नहीं लगता है यह इंडिया है यहां political pressure वगरा या फिर अन्य किसी कारणों से rule बदली हो जाते हैं तो आप aims की तयारी करें जब तक की need का information bulletin नहीं आ जाता है यह 9 पर 25 के आज पास information bulletin आ जाएगा तब तक जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी हम आपको सुचित कर देंगे तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकरी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आप से विदा जय हिंड